नमस्कार दोस्तों दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल ShahTech में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मैं आज मैं बताऊंगा कि हिंदी में blogging kaise kare. तो दोस्तों इसको समझने के लिए तो सबसे पहले तो हम कुछ एग्जाम्पल का सहारा लेंगे, उसके बाद जो है आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड इस पे करेंगे। तो दोस्तों अगर जो आप सबने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। और अगर जो हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हमको हिंदी में blogging करने के लिए हमको अपने जो है इंडिया को टारगेट करना पड़ेगा और यहाँ पे जो भी कीवर्ड जो है हिंदी में दोस्तों हमको हम हमको हिंदी में टाइप करना है, वो हिंदी में टाइप करना बहुत आसान है क्योंकि इसमें हमको बहुत टूल हैं। हमको गूगल का जो है ये ट्रांसलेट भी मिल जाएगा, आप वहाँ पे इंग्लिश में लिखिए हिंदी में टाइप हो जाएगा। और अगर जो आप टाइप करना चाहते हैं तो दोस्तों आप उसको सिंपल सा टाइप कर सकते हैं। तो दोस्तों मान लीजिए हमको हिंदी में blogging करना है, इंग्लिश में ना करके हमको हिंदी में सब अपने कंटेंट को टोटली हिंदी में जो है लिखना है, तो उसके लिए बिल्कुल सिंपल सा है, जैसे इंग्लिश में करते हैं वैसे हिंदी में कर सकते हैं दोस्तों। बशर्ते आपको मान लीजिए हिंदी इंग्लिश में आपको टॉपिक मिल रहे हैं तो आप उसको हिंदी में जो है कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों आप यहाँ गूगल का जो है ये जो ट्रांसलेट है, यहाँ से आप सिंपल सा इंग्लिश में पुट कीजिए और हिंदी में जो है आपको कंटेंट मिल जाएगा दोस्तों। और दोस्तों इसके लिए जो है आप ChatGPT का भी सहारा ले सकते हैं। ChatGPT जो है ये आपको जो है अगर जो आप चाहते हैं कि अपने कंटेंट को राइट करने के लिए हिंदी में कहेंगे उसको, तो आपको वो कंटेंट जो है आपका हिंदी में राइट करके दे देगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कि कैसे मतलब एक किसी टॉपिक का तो हम सिलेक्शन करेंगे, यानी कि हमको ब्लॉग पोस्ट करने के लिए, राइट करने के लिए हमको अपने एक कीवर्ड की ज़रूरत पड़ेगी। हम किस किस जो हमारा फोकस कीवर्ड क्या होना चाहिए, तो वो हम अपने निच के अनुसार जो है हम अपने एरिया के अनुसार जिस एरिया पे जो हम करना चाह रहे हैं, बहुत सारा एरिया है जो दोस्तों, या चाहे जैसे जिस प्रकार से यूट्यूब में होता है आप साइंस टेक्नोलॉजी उसके बारे में जो है आप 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 जो है फैक्ट पर जो है आप कुछ लिख रहे हैं, आप बहुत सारे एरिया हैं। आप मान लीजिए आपको शेयर शेयर मतलब मार्केट के बारे में आपको जो है लिखना है कि शेयर बाज़ार कैसे सीखें या शेयर मार्केट कैसे सीखें दोस्तों। तो इसके बारे में दोस्तों हमको एक कीवर्ड लिखना हो, कीवर्ड जो है ढूंढना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि वो कीवर्ड जो है हम जो मान लीजिए हम एक कंटेंट जो है राइट करना चाहते हैं हिंदी में कि शेयर मार्केट कैसे सीखें, तो शेयर या आप उसमें 2023 भी डाल सकते हैं कि शेयर मार्केट कैसे सीखें 2023। तो दोस्तों शेयर मार्केट कैसे सीखें, तो इस कीवर्ड को पहले हमको रिसर्च करना पड़ेगा कि कीवर्ड जो है ये इसकी डिफ़िकल्टी वगैरह, इस पे जो है ट्रैफिक आएगा कि नहीं आएगा, ये जो है इस पे रैंक गूगल गूगल रैंक पे हम करवा सकते हैं कि नहीं करवा सकते हैं, तो इसके बारे में हमको सर्च करना पड़ेगा दोस्तों। तो जैसे कि मान लीजिए हमने गूगल पे टाइप किया शेयर मार्केट कैसे सीखें, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो गूगल भी दे देता है, बहुत सारे वर्ड को आपको सजेस्ट कर देता है कि शेयर मार्केट कैसे सीखें, शेयर मार्केट में पैसा कैसे लगाएं, शेयर मार्केट क्या है इन हिंदी, शेयर मार्केट का गणित, how to learn share market, share market chart कैसे समझें, शेयर मार्केट में पैसे कैसे कमाएं, शेयर कैसे खरीदें, शेयर मार्केट कैसे सीखें। तो इतना सारा दोस्तों कीवर्ड हमको दे दिया है गूगल। तो मान लीजिए हमको इस पे करना है कि शेयर मार्केट कैसे सीखें। अब दोस्तों इसको हमको ये देखना होगा कि हमारा कीवर्ड जो है रैंक करेगा कि नहीं करेगा दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों एक साइट है एच आर एफ जो है, यहाँ पे कीवर्ड जो है जनरेटर जो है फ्री कीवर्ड जनरेटर आप सर्च कर सकते हैं तो आ जाएगा गूगल पे। इस प्रकार का कुछ इंटरफेस होगा। तो ये गूगल जो है सेलेक्ट होगा क्योंकि हमको पोस्ट जो है हिंदी में राइट करना है। तो यहाँ पे दोस्तों पहले नंबर तो हम कीवर्ड को जो है हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं कि ये कीवर्ड जो है हमारा हम यहाँ पे जो है इंडिया कर देते हैं दोस्तों, क्योंकि ये हमको हिंदी में कंटेंट राइट करना है तो हमको इंडिया जो है टारगेट करना पड़ेगा दोस्तों। तो इंडिया जो है टारगेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम इसको फाइंड करते हैं दोस्तों। अब देखते हैं कि क्या कीवर्ड जो है हमारा ये रैंक कर सकता है कि नहीं कर सकता दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं आप स्क्रीन पे, शेयर मार्केट कैसे सीखें, यहाँ पे कीवर्ड डिफिकल्टीज केवल दो है दोस्तों। इस पे इस टॉपिक्स पर दोस्तों आप हमारा जो है कंटेंट, आपका कंटेंट पोस्ट जो है जो कुछ भी हम राइट करेंगे ये गूगल पे रैंक कर सकता है दोस्तों। और इसमें जो है कीवर्ड डिफिकल्टी दो मात्र दो है, एकदम ग्रीन है, यानी कि आप एकदम जो है इस पे रैंक कर सकते हैं। और इस पे जो है मंथली वॉल्यूम भी जो है आपका ट्रैफिक जो है लगभग चौदह सौ मंथली ट्रैफिक भी है दोस्तों। इस कीवर्ड पर जो है मंथली इतना ट्रैफिक भी है। तो ये दोस्तों हम इसको कीवर्ड को जो है हम उठा लेते हैं, शेयर मार्केट कैसे सीखें, इस कीवर्ड को उठा लेते हैं दोस्तों। अब इस कीवर्ड को जो है उठाने के लिए अब हमको करना क्या पड़ेगा, अब देखिए अब हमको एक टाइटल की ज़रूरत पड़ेगी कि शेयर मार्केट कैसे सीखें। तो एक खुद में ही एक टाइटल है दोस्तों, शेयर मार्केट जो है कैसे सीखें ये एक टाइटल है, और शेयर मार्केट जो है हमारा एक कीवर्ड भी हो सकता है दोस्तों। शेयर मार्केट कैसे सीखें ये हमारा टाइटल है, और कीवर्ड जो है हमारा शेयर मार्केट, हम इसको कीवर्ड जो है बना लेते हैं। अगर जो दोस्तों हम इसको केवल शेयर मार्केट जी को ही जो अगर जो हम लें इसका कीवर्ड शेयर मार्केट कैसे सीखें, ये हम हमको हमारा हमारा जो फोकस कीवर्ड होगा शेयर मार्केट मान लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि शेयर मार्केट कैसे सीखें, इसको हमको पूरा कीवर्ड लेना पड़ेगा। शेयर मार्केट देखिए इसमें कीवर्ड डिफिकल्टी इकहत्तर है दोस्तों, इस पे जो है लगभग रेड है, और यहाँ शेयर मार्केट हॉलीडे ये जो है थोड़ा सा रैंक कर सकता है। तो यहाँ पे जो है हम शेयर मार्केट कैसे सीखें हिंदी वाला जो हमारा पोर्शन है उसी को हम कीवर्ड को जो है लेते हैं दोस्तों। शेयर मार्केट कैसे सीखें, क्योंकि ये हिंदी अगर जो हम हिंदी में टाइप कर देते हैं शेयर मार्केट, तो उसको भी हमको टाइप करना पड़ेगा, तो ये कीवर्ड जो है ये रैंक कर सकता है। अब मान लीजिए कि यहाँ पे हम आ, जो हमारा ये हिंदी है, अगर जो मान लीजिए दोस्तों हम इस हिंदी को कॉपी करके ये कीवर्ड हम लेते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे चेक करते हैं कि ये रैंक इसका मतलब हिंदी में क्या आता है, तो फाइंड सिंपल सा फाइंड करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो हमारा कीवर्ड है शेयर मार्केट कैसे सीखें, देखिए यानी कि पूरा जो है हमारा वर्ड है share market, Sensex share market. तो यहाँ पे दो कीवर्ड जो है हमारा शेयर मार्केट, देखिए 24 है, यानी शेयर मार्केट जो हमारा कीवर्ड है, शेयर मार्केट अगर जो हिंदी हम लेते हैं, लेना पड़ेगा दोस्तों, शेयर मार्केट जो हमारा हिंदी कीवर्ड है इस पे जो है हम टारगेट कर सकते हैं। देखिए इसका जो है डिफ़िकल्ट कीवर्ड डिफ़िकल्टी जो है ये 24 है और 6.7 लगभग 6700 लगभग में ये मंथली इसका ट्रैफिक भी है इसमें। और जो है शेयर मार्केट कैसे सीखें इसका जो है 13,000 है। आप हिंदी में, मैं इंग्लिश में टाइप किया था क्योंकि हमको हिंदी में और लिखना है और कुछ इंग्लिश में भी दे देना है क्योंकि हमको ज़रूरत पड़ेगी उसकी। तो यहाँ पे दोस्तों हम इस कीवर्ड को जो है उठा सकते हैं और कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, इसी कीवर्ड को जो है हम एक टाइटल बना लेते हैं। इसी कीवर्ड को जो है हम शेयर मार्केट कैसे सीखें 2023, इसी को जो है कीवर्ड हम उठा लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों शेयर मार्केट जो है हमारा जो है ये कीवर्ड हो जाएगा, या कीवर्ड को जो है हम तो शेयर मार्केट कैसे सीखें इसको जो है हम एक उस पर एम एस वर्ड में जो है इसको हम रख देते हैं, हम इसको एक जो है टाइटल बनाएंगे। तो शेयर मार्केट कैसे सीखें इसमें 2023 जो है हम इसको डाल देते हैं 2023, और इसका जो है इंग्लिश में भी हम टाइटल में लिख देंगे शेयर मार्केट कैसे सीखें। इसको जो है हिंदी इंग्लिश दोनों में जो है हम इसको कर देंगे दोस्तों, क्योंकि हमारा जो है दोनों जो है वर्ड जो है रैंक कर रहा है, चाहे हम उसको पूरा लिख दें चाहे उसको लिख दें दोस्तों, यानी कि ये दोनों जो है हमारा रैंक कर रहा है। अब इसको जो है हम टाइटल बना देते हैं सीखें। तो अब दोस्तों हमको करना हमारा अगला स्टेप क्या होगा कि अगर जो हमको कंटेंट राइट करने के लिए नहीं आता है या ये उसमें हमको जानकारी नहीं है, हमको जानकारी है दोस्तों, तो हम उसको जो है सिंपल सा हिंदी में टाइप करके जो है पूरा वन बाय वन कर दें। अगर जो थोड़ा सा दिक्कत हुई हो रहा तो हम ChatGPT का सहारा ले सकते हैं, उससे कंटेंट राइट करवा करके जो है हम उसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हैं अपने अनुसार, और थोड़ा सा हमको आइडिया भी मिल जाएगा कि कैसे जो है ChatGPT हमारे कंटेंट को राइट कर रहा है, हमको हेडिंग्स भी मिल जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम ChatGPT कैसे, सॉरी ये शेयर मार्केट कैसे सीखे, यहाँ पे हमको दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे जो है हम ChatGPT का जो है आप एक एक्सटेंशन आता है, वो एक्सटेंशन जो दोस्तों ये है आपका ए, ए पी आर एम करके दोस्तों इसको है आप इंस्टॉल कर सकते हैं और इसको जो है आप अपने बुक मार्क में भी रख सकते हैं इसको। और क्योंकि इसका हमेशा जो है यूज़ होगा दोस्तों। कोई भी चीज़ का काम करेंगे दोस्तों इंटरनेट पे आपको इसका जो है सहारा लेना पड़ेगा, जो कोई कंटेंट आप राइट करते हैं, कुछ भी करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों करेंगे तो इसमें हम लिखते हैं, इसको जो है कमांड देते हैं कि कुछ हमको टाइटल जो है सजेस्ट करे। तो दोस्तों इसको जो है हम क्या बोले हैं कि please suggest some title for blog post focus keyword जो है शेयर मार्केट कैसे सीखें इन हिंदी। तो यहाँ पे दोस्तों ये, ये कुछ दिया है अन, इसके अनलॉकिंग द सीक्रेट, ये beginner guide to the learn of share market, यानी कि इसको जो है आप टाइटल के रूप में भी यूज, यूज कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको हिंदी में कंटेंट राइट करना है तो हमारा क्या है, ये शेयर मार्केट कैसे सीखें 2023 जो है यही हमारा टाइटल भी हो जाएगा, यही हमारा टाइटल हो जाएगा। तो इससे जो है हम क्या करते हैं, कंटेंट लिखवाते हैं शेयर मार्केट कैसे सीखें। तो शेयर मार्केट कैसे सीखें, तो ये तो हमारा हिंदी हो गया, और जो है इंग्लिश में जो है हम उसको अगर जो करना चाहते हैं तो इंग्लिश में भी कर सकते हैं कि a beginner guide to the learn the share market, mastering the share market a step by step learning journey. यानी कि जो है ये सब टाइटल जो है जहाँ पे आपके टाइटल में भी कीवर्ड यूज हो रहा है तो उसको भी जो है आप बहुत अच्छा होगा। तो अब इसमें मान लीजिए दोस्तों अब हमको करना क्या है, टाइटल मान लीजिए हमको मिल ही गया क्योंकि हमको हिंदी में कंटेंट राइट करना है, हमको इंग्लिश में करता हो तो यहाँ से हम टाइटल ले लेते। अब इसे जो है दोस्तों हम एक कीवर्ड जो है जनरेट करवाते हैं। तो दोस्तों हमको कीवर्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इस इससे जो है हमको जनरेट करवाने की जरूरत, चलिए हम जनरेट भी करवा देते हैं, चलिए हम जनरेट करवा देते हैं कि तो दोस्तों इसको हम कमांड दी है राइट ए ब्लॉग पोस्ट आप one thousand plus words of title share market कैसे सीखें, including focus keyword share market in each paragraph. और इसको जो है हम हिंदी भी करते हैं, देखिए हिंदी में लिखता है कि इंग्लिश में, इन हिंदी। तो दोस्तों ये जो है हिंदी इंग्लिश में ना लिख कर के, हिंदी में ना लिख करके इंग्लिश में लिख रहा है दोस्तों। तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे हमको दिया title how to learn the share market, how to learn the share market कैसे सीखे, वो इंग्लिश में कर दिया है। अब यहाँ पे दोस्तों ये हमारा टाइटल है और the world of investing a financial is, तो यहाँ पे जो है जो है इसका जो है दिया है understanding the basic of share market, सब हेडिंग भी दिया है दोस्तों, exploring different type of investment, learning resource. तो यहाँ पे दोस्तों देखिए पूरा डिटेल जो है एक हज़ार लगभग में वर्ड का हो गया होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे दोस्तों क्या करेंगे, अब इसको हमको सिंपल सा क्या करना होगा, इसको जो है हमको हिंदी में ट्रांसलेट करना होगा दोस्तों। अब दोस्तों इसको हम क्या करेंगे, हिंदी में टाइट ट्रांसलेट कर लेंगे। अब इसको जो है हम क्या करते हैं, कॉपी कर लेते हैं दोस्तों, इसको जो है हम कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद दोस्तों अब इसको जो है हम गूगल ट्रांसलेट जो है सॉफ्टवेयर है उसी का हम यूज़ करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो है इंग्लिश से जो है हमको हिंदी में हिंदी में करना है, तो यहाँ पे हम इसको टाइप कर देते हैं दोस्तों। चलिए देखिए दोस्तों ये पूरा का पूरा जो है हमको टाइप कर दिया है, यानी कि शीर्षक शेयर बाज़ार कैसे सीखें, यानी कि अगर जो वहाँ पे बाज़ार लिखा है तो हम मार्केट भी लिख सकते हैं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं, इतना तो हम संशोधन कर सकते हैं। अब ये दोस्तों देख सकते हैं कि ये जो है हमारा शीर्षक जो है इसको टाइटल कर दिया है क्योंकि शीर्षक है ये, तो हमको वो चीज़ करना नहीं है, हमको बस जो है इसको कॉपी करके जो है हम यहाँ पे लिख लेते हैं दोस्तों। अब हमारे पास जो है ये कंटेंट यहाँ पे आ गया है। अब दोस्तों ये तो हमारे पास कंटेंट आ गया है। अब इस कंटेंट को जो है हम क्या करेंगे, रीराइट करेंगे दोस्तों। इस कंटेंट को हमको हम क्या करेंगे, रीराइट करेंगे, यानी कि सेम टू सेम कंटेंट जो है ये हो सकता है जो डुप्लीकेट हो, इसीलिए जो है इसको हम रीराइट करते हैं, इसको यूनिक बनाने के लिए रीराइट करते हैं दोस्तों। तो यूनिक बनाने के लिए दोस्तों हमको एक सॉफ्टवेयर क्विल बोर्ड जो है ये है, इससे जो है हम कंटेंट को रीराइट करते हैं, वन बाय वन करके जो है इसको रीराइट करते हैं। अब शेयर बाज़ार कैसे सीखें या शेयर मार्केट कैसे सीखें, अब इसमें दोस्तों ये जो हमारा टाइटल ये है, अब इसको जो है वन बाय वन, अब देखिए ये हमारा जो है हिंदी में शेयर बाज़ार की मूल बातें समझना और विभिन्न प्रकार के निवेशकों की खोज, ये सब दोस्तों हमारा हेडिंग है, ये सब जो है हमारा हेडिंग है उसमें। अब यहाँ पे जो है अब जैसे इसको जो है हमको हिंदी में राइट करना है, तो हिंदी जो है अब देखते हैं हिंदी सपोर्ट करता है कि नहीं। इसको सिंपल सा हम प्रेस करते हैं, अगर जो सपोर्ट करेगा तो ठीक है। हाँ दोस्तों ये जो है निवेश और वित्त की दुनिया आकर्षक है। अब इसमें निवेश और वित्त की दुनिया आकर्षक है और शेयर बाजार इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। चाहे आप पूरी तरह से यहाँ पे दोस्तों एक काम करते हैं, हम एक इसको सर्च करते हैं हिंदी कंटेंट रीराइटर, यानी कि हिंदी, तो हम कोई सिंपल सा कोई भी हम देख लेते हैं हिंदी आर्टिकल या हिंदी कंटेंट जो है रीराइटर के रूप में कोई भी जो है वेबसाइट जो है ओपन हो जो सपोर्ट कर रहा है सही से, उसी का जो है हम यूज यहाँ पे कर सकते हैं। अब देखिए इसको जो है हम हिंदी में पेस्ट करते हैं, देख लेंगे दोस्तों कि हमारा कितना वर्ड जो है काम करता है ये, उसी के अनुसार जो है हम इसको राइट करेंगे। अब यहाँ पे जो है रीराइट करते हैं दोस्तों, क्योंकि इसका सेंस ना बदले और बाकी जो है कुछ वर्ड इधर का उधर हो जाए, जिससे हम हमारा जो है कंटेंट यूनिक लगे। ऐसा नहीं है कि ये कुछ पैराग्राफ जो है कहीं से कॉपीराइट बता दे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, अब इसमें देखेंगे क्या है, निवेश और वित्त की दुनिया आकर्षक है, निवेश और वित्त की दुनिया आकर्षक और शेयर बाजार इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
पूरी तरह शुरुआती यहाँ पे पूरी तरह से नौसिखिया हो, नौसिखिया हो या वित्तीय बाजार। तो दोस्तों इसमें जो है अब हमारा जो है ये जो ये जो राइट किया था कोयल वाला, हाँ ये भी उसी तरह का पूरी तरह से नौसिखिया हो या वित्तीय बाजारों की बुनियादी पर समझ रखने वाला व्यक्ति हो। तो ये दोस्तों एक तरह से जो है रीराइट किया है कंटेंट को, कंटेंट को रीराइट किया है। तो अब जो है इसको क्या करना है, हमको वहाँ पे जो है उसके जगह पे पेस्ट करना है दोस्तों। उसके बाद जो है हम इसके प्लेगरिज्म को चेक करेंगे। अब इसके बाद जो हम हमको क्या आता है कि हमने रीराइट कर लिया। आप देखेंगे कि इसमें डुप्लीकेट चेकर है कि करते हैं कि इसमें कोई चीज़ प्लेगरिज्म है कि नहीं है, डुप्लीकेट सन इसमें है कि नहीं है, उस डुप्लीकेट को हम जब हम इसको चेक करते हैं। तो डुप्लीकेट चेक करने के लिए दोस्तों हम हमारे पास है एक डुप्लीकेट चेकर, प्लेगरिज्म चेकर। तो यहाँ पे दोस्तों क्या करते हैं, ये जो हमारे पास आया है आर्टिकल, इसको जो है हम चेक करते हैं कि ये क्या है। तो दोस्तों जैसा कि हम अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि इसमें जो प्लेगरिज्म है वो जीरो परसेंट है और हंड्रेड परसेंट यूनिक कंटेंट है। तो ये तो हो गया दोस्तों ChatGPT से जो हमने राइट करवाया था उसका। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा इससे मिलता जुलता, मैं गूगल पे सर्च करूंगा, इससे मिलता जुलता जो कुछ भी हमारे पास है। जैसे अब हमको क्या है, शेयर मार्केट कैसे सीखे। अब शेयर मार्केट जो है कैसे सीखे हिंदी में, तो इसमें हिंदी के में इसका जो बहुत सारे इसमें ब्लॉक हैं तो मैं उसका सहारा ले सकता हूँ। तो जैसे मैंने दोस्तों इसको ओपन किया है, एक वेबसाइट जो है ये जो है हिंदी मी डॉट नेट करके है। अब यहाँ पे दोस्तों शेयर मार्केट कैसे सीखें, अब इन्होंने जो कुछ भी डाला है, देखिए शेयर बाज़ार काम कैसे करता है और इनका कंटेंट जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं शेयर मार्केट कैसे सीखें, उसका जो उसका डिस्क्रिप्शन है। आप देखिए हर आज हर कोई शेयर बाजार, अब शेयर बाजार जो है ये दोस्तों क्या इनका कीवर्ड है, इनका कीवर्ड क्या है, शेयर बाजार है। और इनका जो है टाइटल जो है शेयर मार्केट कैसे सीखें, ठीक है, और शेयर मार्केट कैसे, और इनका कीवर्ड जो है वही शेयर बाजार और शेयर मार्केट ही है दोस्तों। तो ये शेयर बाजार, शेयर बाजार देखिए ये अपने कंटेंट में दोस्तों इसको बोल्ड भी करके रखे हैं। शेयर बाजार काम कैसे करते, देखिए स्टॉक मार्केट, यहाँ शेयर बाजार सीख सीख सकते हैं। यहाँ पे देखिए शेयर बाजार, जहाँ जहाँ शेयर बाजार है दोस्तों वहाँ पे ये क्या किए हैं, बोल्ड भी कर दिए हैं। तो मैं इस कंटेंट का भी दोस्तों यूज कर सकता हूँ। कैसे बोलेंगे, क्योंकि इस कंटेंट को जो है हम रीराइट भी करेंगे दोस्तों। इस कंटेंट को रीराइट करके से इसको अगर जो हम दोस्तों, आप चलिए हम आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। अभी देखिए मैं इस कंटेंट को जो है रीराइट करता हूँ। एक जो इनका डिस्क्रिप्शन है इनका यही हम कॉपी कर लेते हैं दोस्तों। इनका डिस्क्रिप्शन जो है इनको कॉपी करते हैं। अब यहाँ पे जो है इसको क्या करते हैं, रीराइट करते हैं। इसको जो है हम रीराइट करते हैं दोस्तों। आज हर कोई शेयर बाज़ार जो है, अब यहाँ पे जो है हम इसको रीराइट करते हैं। अब देखते हैं क्या, देखिए आज हर कोई शेयर बाज़ार और इससे पर एक चीज़ जो आपको रोक कर रख रही है वह है शेयर बाज़ार। अब दोस्तों यहाँ पे जो है, अब इसके प्लेगरिज्म को हम चेक करते हैं दोस्तों, इसके प्लेगरिज्म को चेक करते हैं। अब प्लेगरिज्म ये हो गया दोस्तों। जो मैं आपको पहले वाला जो है कंटेंट डिस्क्रिप्शन जो है यहाँ यहाँ पे देख सकते हैं, प्लेगरिज्म जीरो है और यूनिक हंड्रेड परसेंट है। अब दोस्तों हम जो उस उस ब्लॉग पोस्ट जो है मैं आपको दिखाया हूँ उसका जो है हम यहाँ पे राइट करते हैं और यहाँ पे जो है प्लेग इसको चेक करते हैं। अब यहाँ पे स्टार्ट एक न्यू सर्च पे जो है हम क्लिक करते हैं, क्योंकि इनके कंटेंट को जो है हम रीराइट किए हैं और इस रीराइट किए हुए कंटेंट को यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं और इसका जो है प्लेगरिज्म फिर हम इसको चेक करते हैं, डुप्लीकेट देखते हैं कि कितना परसेंट आता है, क्योंकि ये कंटेंट जो है ब्लॉग पे है ऑलरेडी। उसके बाद सिंपल सा दोस्तों हम इसको क्लिक करके चेक करवाते हैं। थोड़ा नेट स्लो है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे यहाँ पे आ रहा है कि सड़सठ परसेंट जो है ये प्लेगरिज्म है और तैंतीस परसेंट यूनिक है, यानी कि जो चीज़ जो मैंने रीराइट किया है वो यूनिक है। तो दोस्तों देखिए ये जो है वेबसाइट जो है ये पूरी तरीके से तरीके से जो है रीराइट नहीं कर पाया, क्योंकि ChatGPT से जो हमने जनरेट किया है वो ज़्यादातर दोस्तों एक रिपीटेड नहीं होता है, वो ज़्यादातर यूनिक ही होता है और बहुत कम संभावना होता है कि वहाँ से जो है हमको मिले। तो यहाँ पर दोस्तों आप ChatGPT का सहारा लीजिए। अगर जो किसी कंटेंट को देख रहे हैं तो उसको कंटेंट को पहले पढ़िए और उस, उस कंटेंट को जो है अपनी लैंग्वेज में दोस्तों फिर से आप खुद से रीराइट कीजिए, क्योंकि आ, हमारा लैंग्वेज इंग्लिश है तो दोस्तों हिंदी है, तो हम हिंदी में जो है हम बढ़िया अच्छे तरीके से जो है उसको हम रीराइट कर सकते हैं। खुद वर्ड को इधर से उधर जो है हम करके जो है उसको चेक करेंगे उसको प्लेगरिज्म, लेकिन उसका मीनिंग जो है ना बदले, इतना ध्यान में रखा जाए। अब देखिए इसमें प्लेगरिज्म जो है सड़सठ परसेंट है और यूनिक जो है तैंतीस परसेंट है। हमको अभी और जो है इसमें जो है काम करना पड़ेगा, इसमें जो है और हमको कंटेंट को राइट रिराइट करना पड़ेगा, हमको सेंटेंस बाई सेंटेंस जो है इसमें काम ज़्यादा है दोस्तों, यानी कि आपको कई मतलब एक, एक घंटा दो घंटा आपको समय देना पड़ेगा, तीन घंटा समय देना पड़ेगा आपको जो है इस कंटेंट को रिराइट करने के लिए। इसको जो है आ, कुछ जो है आपको इधर का उधर, केवल आपको देखिए कोशिश कीजिए कि खुद जो है खुद से ही कंटेंट लिखें और केवल जो है एक विचार लें, एक आइडिया लें किसी का देख करके। अब इनका जो है दोस्तों आप देख करके आइडिया ले सकते हैं कि इनका जो है डिस्क्रिप्शन क्या है और मार इनका जो है और बाकी जो है हेडिंग शेयर मार्केट सीखने के शानदार तरीके, एक सलाहकार मित्र या खोजें, मतलब इस प्रकार से जो है बहुत सारा चीज़ जो है ये भी लिखे हैं। तो इनका जो है आप दे करके ले सकते हैं, इन, इनके विचार को जो है आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो है प्लेगरिज्म जो है चेक करने पर यहाँ पे देखिए सड़सठ परसेंट प्लेगरिज्म है। आप देख सकते हैं कि वही कंटेंट जो है इंटरनेट पे ब्लॉग पे मौजूद है और जो कंटेंट जो है रिराइट किए हैं वो बिल्कुल एक दो सेंटेंस केवल है जो उसको रिराइट किया गया है उस पर। तो यहाँ पे जो हम रिराइट किए हैं दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है इतना ही रिराइट किया गया है। अब जो है हम अब कोई किसी भी वर्ड को, जैसे मान लीजिए अब इसमें आज हम हर कोई शेयर बाज़ार और इससे होने वाले मुनाफे, अब मान लीजिए किसी मुनाफा कोई सजेस्ट वर्ड जो है या इनकम, मुनाफे की मुनाफे की जगह पे आप जो है ए, हिंदी में इनकम लिख सकते हैं। देखिए यूनिक बनाने के लिए दोस्तों हमको कुछ करना पड़ेगा, यूनिक बनाने के लिए हमको कुछ करना पड़ेगा। मुनाफे उसको इनकम लिख सकते हैं। बात करते हुए नजर आता शेयर मार्केट में अपना हाथ जमाने के लिए, तो इसमें शेयर मार्केट में अपना जो है धाक जमाने के लिए या हाथ जमाने के लिए और कुछ भी वर्ड का यूज कर सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों ऐसा नहीं है कि हम इसका सहारा तो लेंगे लेकिन उसको पहले प्लेगरिज्म भी चेक करेंगे, नहीं तो बिल्कुल आपका रैंक नहीं करेगा। तो यहाँ पे दोस्तों इस प्रकार से जो है आप इसका सहारा ले ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हमारा अगला स्टेप आता है कंटेंट को पोस्ट करना। तो कंटेंट को पोस्ट करने के लिए दोस्तों हम हमारे पास जो है वर्डप्रेस का जो है हमारे पास एक डोमेन होना चाहिए, वेब होस्टिंग होनी चाहिए और जो है उस पर जो है वर्डप्रेस इंस्टॉल्ड हो, जिससे जो है हम और भी पेड वर्क आते हैं सॉफ्टवेयर जो कुछ भी ये फ्री है, ओपन सोर्स है दोस्तों। यहाँ पे जो है हम कंटेंट को राइट कर सकते हैं। इस पे जो है दोस्तों सिंपल सा जो है यहाँ पे हमको कंटेंट राइट करने के लिए जो है यहाँ पे पोस्ट दिया हुआ है। यहाँ पे अब पोस्ट में जो है हम न्यू पोस्ट कर कर सकते हैं दोस्तों, यानी कि न्यू न्यू पोस्ट। तो दोस्तों मैं देखिए अपने वीडियो में मैं केवल आपको जो है एक आइडिया दे सकता हूँ, बाकी जो है आपको खुद मेहनत करना पड़ेगा। अब यहाँ पे दोस्तों मान लीजिए हमारा टाइटल जो है, यहाँ जो मैंने अपना टाइटल बनाया था कि शेयर मार्केट जो है कैसे सीखें, तो यहाँ पे जो है हम इंग्लिश में भी टाइप कर सकते हैं। थोड़ा सा थोड़ा सा हमको देखिए हिंदी में इंग्लिश में भी मिक्सचर करना है दोस्तों। हिंदी में जो है हमको इंग्लिश जो बहुत टफ जो है हिंदी की मीनिंग है उसको हमको इंग्लिश में लिखना है, क्योंकि कुछ इंग्लिश की मीनिंग ऐसे होते हैं जो लोग हिंदी में उसको नहीं बोलना पसंद करते हैं, उसको जो है इंग्लिश में ही उस वर्ड को बोलना पसंद करते हैं। तो इस प्रकार के वर्ड को जो दोस्तों हम जहाँ पे हिंदी लिखा होगा वहाँ पे हम इंग्लिश लिख करके यूनिक बना सकते हैं दोस्तों, उसको यूनिक बना सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों पोस्ट राइट करने के लिए अब देखिए यहाँ पे टाइटल हमारा है, यहाँ पे टाइटल मैंने लिख दिया। अब यहाँ पे दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेईस दो है दोस्तों, इसको मैंने लिख दिया। अब जो है हमारा जो कंटेंट है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए ये जो कंटेंट हमने ChatGPT से कॉपी किया था, देखिए ये लगभग में यूनिक होता है ज़्यादातर। मैं एक एग्जांपल के रूप में आपको बता रहा हूँ। और यहाँ पे जो, क्योंकि मैं वो नहीं यूज कर रहा हूँ क्योंकि उसमें प्लेगरिज्म है। तो यहाँ पे दोस्तों अब देखिए हमारा ये ब्लॉग पोस्ट है, ब्लॉग है। अब यहाँ पे जो है इसको पेस्ट कर देते हैं दोस्तों, ये इसको हम जो है पेस्ट कर देते हैं। अब ये जो है हम यहाँ पे एक चीज़ और करते हैं, जो हमारा हिंदी का पोर्शन है वो भी उसको जो है इसमें यूज कर देते हैं। शेयर मार्केट कैसे सीखें, शेयर मार्केट कैसे सीखें, यहाँ पे हिंदी में भी दोस्तों इसको हम यहाँ पे कर देते हैं। यहाँ शेयर मार्केट कैसे सीखें, अब यहाँ पे ब्रैकेट में दोस्तों हम इसको ऐसे कर सकते हैं, इस प्रकार से हम कर सकते हैं दोस्तों, इस प्रकार से हम कर सकते हैं। अब, अब दोस्तों इसको क्या करना है हमको, अब देखिए वन बाय वन क्या करना है, यहाँ पे जैसे शेयर मार्केट है ये समझना, इसको जो है हम सेलेक्ट करके इसको, इसको बोल्ड करते चले जाएंगे, क्योंकि दोस्तों ये हेडिंग है, यानी कि हेडिंग को जो है हमको एक बोल्ड रखना है। जितने भी हेडिंग है दोस्तों यहाँ पे हमको बोल्ड रखना है। यहाँ पे जितने भी हेडिंग है दोस्तों इस प्रकार से आप बोल्ड सबको कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से देखिए बोल्ड हमने कर दिया दोस्तों। अब देखिए, आ, देखिए अपने ब्लॉग पोस्ट के अंदर जो है आपको एक इमेज भी रखना है दोस्तों, क्योंकि इमेज जो होता है आपको मतलब इस पे जो विजिटर को जो है इंगेज करके रखता है दोस्तों, यानी कि अट्रैक्शन का एक सेंटर होता है, केंद्र होता है। अब यहाँ पे दोस्तों जैसे म-, हमारा ये है पोर्शन, हम, हम ऊपर भी कर सकते हैं, कहीं बीच में भी इमेज का यूज कर सकते हैं। अब मान लीजिए शेयर मार्केट का जो है आप कोई भी इमेज जो है डाउनलोड कर लीजिए, इमेज जो है डाउनलोड कर लीजिए, उसको मॉडिफाई भी कर लीजिए, ऐसा ना है कॉपीराइट का, फ्री में आपको मिल जाएगा दोस्तों। आप जो है फ्री जो है ला-, उसका लाइसेंस हो, ऐसा भी इमेज आपको मिल जाएगा, या आप खुद से जो है कुछ मॉडिफाई करके उसको बना सकते हैं, कुछ वर्ड्स को इधर उधर करके आप लिख सकते हैं, जो, जो भी कॉपीराइट फ्री हो जाएगा दोस्तों। और जो है आप, आप सिंपल सा मान लीजिए किसी के बीच में यहाँ पे इसके नीचे जो है लिखना चाहते हैं दोस्तों, इसके लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे सिम देखिए हमारा ब्लॉक है, अब यहाँ पे सिंपल सा ऐड, यहाँ पे आप देखिए इमेज, इमेज पे क्लिक करके दोस्तों आपको इमेज लाना पड़ेगा दोस्तों। यहाँ पे सिंपल सा इमेज पे क्लिक करेंगे, आपसे लिंक पूछेगा कंप्यूटर से, आप उसको अपलोड कर दीजिए यहाँ पे वर्डप्रेस के अंदर, और जो है वो यूज करके और उसके बाद यहाँ पे सिंपल सा दोस्तों यहाँ पे पब्लिश कर देना है दोस्तों, यहाँ पे हमको पब्लिश कर देना है, ठीक है। और ये सब पब्लिश करने के बाद दोस्तों इसको ऐसे बैठे नहीं रहना है, इसमें हमको कुछ एस ई ओ भी करना जरूरी है दोस्तों, क्योंकि एस ई ओ जरूरी नहीं, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि इसमें एस ई ओ करना जरूरी है। हमको देखना है कि हमारे कीवर्ड में जो है शेयर बाजार आता है कि नहीं। देखिए अब यहाँ पे हमको, हमको एक चीज़ और ध्यान पड़ा, हमारे, हमारे हर पैराग्राफ के अंदर जो है शेयर मार्केट आना चाहिए, कीवर्ड जो है हमारा जो है फोकस कीवर्ड होना चाहिए। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि अब यहाँ पे दोस्तों हम देखिए हम 100 में से 10 हमारा एस ई ओ यहाँ पे है, 100 में से 10 जो है हमारा एस ई ओ है यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे आप देखिए हमारा जो है शेयर मार्केट कैसे सीखें, यहाँ पे वित्तीय, अब यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे add focus keyword to the S E O title, add focusing keyword जो है एस ई ओ टाइटल। अब एस ई ओ टाइटल में जो हमारा फोकस कीवर्ड शेयर मार्केट ही है हमारा फोकस कीवर्ड, तो इसी को जो है हम करके उसको समझा देंगे कि हमारा फोकस कीवर्ड जो है ये है, ये फोकस कीवर्ड जो है हमारा यही है। अब यहाँ पे फोकस कीवर्ड क्या हम यूज किए हैं इसको देखिए, अब ये हमारा फोकस कीवर्ड जो है यहाँ पे ग्रीन हो गया, focus keyword not found in the SEO meta description. अब मेटा डिस्क्रिप्शन जो है यहाँ पे यहाँ पे दोस्तों इसको क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे मेटा डिस्क्रिप्शन जो है यहाँ पे हमारा क्या है, शेयर मार्केट है। अब यहाँ पे शेयर बाज़ार जो है, सॉरी हमको हिंदी में इसको टारगेट करना है, ये शेयर मार्केट या शेयर बाज़ार, शेयर मार्केट जो है शेयर बाज़ार, इसको जो है यहाँ पे हमको या कीवर्ड और भी उठा लेते हैं, ठीक है, दोनों कर देते हैं जिससे ये हमको लगे कि हमारा कीवर्ड जो है है। अब यहाँ पे आ, इसके जो है डिस्क्रिप्शन में भी हमको ये चीज़ होना चाहिए। अब देखिए डिस्क्रिप्शन में अब ये निवेश और वित्तीय में मत, तो डिस्क्रिप्शन में भी हम भी किसी प्रकार से जो है अपने वर्ड को पुट कर सकते हैं, नेचुरली पुट कर सकते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे जैसे निवेश और वित्त की दुनिया आकर्षक है और शेयर बाजार। अब शेयर बाजार दोस्तों यहाँ पे जो है हम क्या करेंगे, इसको कीवर्ड बना लेते हैं दोस्तों, ये इसको जो है कीवर्ड बना लेते हैं, शेयर मार्केट और शेयर बाजार। तो इसको ना करके देखिए ये शेयर मार्केट हमारा है ना, जहाँ शेयर बाजार है वहाँ शेयर मार्केट कर देते हैं दोस्तों, जहाँ शेयर बाजार है वहाँ शेयर मार्केट कर देते हैं दोस्तों। तो उसको जो है हमको हमारा क्या हो जाएगा डिस्क। अब देखिए इसको हम तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं अब इसको जो है अड़तालीस हो गया हमारा, तुरंत बढ़ करके अड़तालीस हो गया दोस्तों। यानी कि आप देखते हैं focus keyword not found in SEO meta description. अब मेटा डिस्क्रिप्शन में जो है शेयर मार्केट यहाँ पे भी है, शेयर मार्केट जो है हमको यहाँ पे है ऑलरेडी है, ठीक है, शेयर मार्केट शेयर मार्केट दोनों में है। तो यहाँ पे हमको हमारी जो देखिए शेयर बाजार यहाँ पे भी, अब इसको जहाँ शेयर बाजार है दोस्तों इसको शेयर मार्केट कर देते हैं, शेयर बाजार जहाँ है शेयर मार्केट कर देते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों हम अपने हर पैराग्राफ में भी अपने फोकस कीवर्ड को रख करके इसको सेट कर सकते हैं दोस्तों। इसी प्रकार से दोस्तों यू आर एल देखिए keyword focus not found in the U R L. अब यू आर एल में दोस्तों ये हमारा जो है, जो हमारा यू आर एल है दोस्तों यहाँ पे, अब ये हमारा यू आर एल है दोस्तों, ठीक है। अब यू आर एल जो है हमारा टाइटल ये है, परमा लिंक ये है, शेयर बार। अब इसमें दोस्तों हिंदी को जो है हम हटा देंगे दोस्तों, इसको हिंदी को जो है हम इसको हटा देंगे, शेयर मार्केट शेयर बाजार, ठीक है। अब शेयर मार्केट जो है हमारा इसको हटा देंगे, शेयर मार्केट जो हमारा सब वर्ड आ रहा है इसको जो है हम कर देते हैं। अब इसको सिंपल सा कर देते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है हम यहाँ पे अपना जो है हर एक चीज़ एस ई ओ को जो है पूर्ण रूप से इसको ठीक कर सकते हैं। और जो है अपने पोस्ट को जो है अगर जो दोस्तों हमारा पोस्ट इस, इस प्रकार से जो है रैंक करेगा धीरे धीरे वन बाय वन करके दोस्तों, इस पर थोड़ा सा मेहनत कर, करना पड़ेगा, दो चार छः महीने दोस्तों मेहनत करना पड़ेगा, रेगुलरली आपको जो है रेगुलरली जो है आपको पोस्ट डालना पड़ेगा और जो है तब जा कर के जो है दोस्तों आपका जो है वेबसाइट या ब्लॉग जो है आपको आपका ग्रो हो सकता है, आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक आएगा दोस्तों। उसके बाद जो है आप गूगल एडसेंस का यूज करके आप जो है पैसा अर्न कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर जो हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।